Hello friends, welcome to my channel. दोस्तों मैं Kamalesh vishwakarma. दोस्तों आप सभी कैसे हो? उम्मीद करता हूं आप लोग अच्छा होंगे। तो फ्रेंड्स आज मैं अपने इस वीडियो में आपको बताऊंगा कि आपको दोस्तों engineering drawing में सबसे इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन दोस्तों आपका यही है। और दोस्तों आपका हर साल यही क्वेश्चन जरूर पूछता है, इस बार भी दोस्तों आपको यह क्वेश्चन जरूर पूछेगा। ठीक है दोस्तों, तो दोस्तों आपका क्या क्वेश्चन है ये, draw a regular pentagon of side 50 mm। ठीक है दोस्तों, आपको पेंटागन बनाना है 50 एम एम। ठीक है दोस्तों, 50 एम एम की लंबाई पर आपको पेंटागन को तैयार करना है। इसे दोस्तों हम बताएंगे कि आप लोग इसे कैसे बनाएंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो आप लोग नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को Subscribe कर लें और बगल में bell आइकन को भी प्रेस कर दें, ताकि फ्रेंड्स मैं जब भी ऐसा ही वीडियो अपलोड करूं तो उसका नोटिफिकेशन आप लोगों को सबसे पहले और बहुत जल्द पहुंचता रहे। ठीक है दोस्तों, क्योंकि मैं हर रोज़ अपने चैनल पर ऐसा ही वीडियो अपलोड करता हूं। ठीक है दोस्तों, स्टडी रिलेटेड। तो फ्रेंड्स आइए हम लोग इसे बनाते हैं। तो फ्रेंड्स आपको इसे बनाने के लिए आपके पास कुछ आवश्यक एवं सामग्री आपके पास होनी चाहिए। तो दोस्तों जैसा कि आपके पास पेंसिल होना चाहिए, कटर होना चाहिए और कंपास होना चाहिए और स्केल होना चाहिए। इसके बाद आपको एक रेजर का ज़रूरत पड़ता है। ठीक है दोस्तों, आपके पास यह इतनी सामग्री आपके पास रहेगी तो आप लोग आसानी से पेंटागन बना सकते हैं। और दोस्तों मैं आप लोग को ट्रिक के साथ बताऊंगा कि आप लोग पेंटागन कैसे बना पाएंगे। ठीक है दोस्तों, आप लोग इसे बहुत ही आसानी से पेंटागन बना सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम सबसे पहले स्केल ले लेंगे। इसके बाद दोस्तों आपको पेंसिल ले लेना है और दोस्तों आपको 50 एम एम की दूरी खींच देनी है। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं मैंने 50 एम एम की दूरी खींच दिया है। इसके बाद दोस्तों इसके एक पॉइंट पर ए लिख देना है और इसके एक पॉइंट पर बी लिख देना है। ठीक है दोस्तों, इसके बाद दोस्तों आपको अपने कंपास में 50 एम एम की दूरी भर लेनी है। ठीक है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे हैं मैंने अपने कंपास में 50 एम एम की दूरी भर लिया है। इसके बाद दोस्तों आपको बी पॉइंट बी पर कंपास का नीडल रख के आपको एक चाप लगा देना है। ठीक है दोस्तों, आप लोग एक चाप ऊपर लगाएंगे और एक चाप नीचे लगाएंगे। ठीक है दोस्तों, जैसा कि आप लोग देख पा रहे हैं। इसके बाद दोस्तों आपको कंपास का नीडल पॉइंट ए पर रखना है और आपको इस चाप से इसको काट देना है। और दोस्तों नीचे भी आपको काटना है और ऊपर भी काटना है। ठीक है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे हैं मैंने इसको काट दिया है। अब दोस्तों अब दोनों जो चाप काटा है दोस्तों इसको हम लोग मिला देंगे और दोस्तों आपका जो जो ये रेखा है इसको डिवाइड कर देगा ये।
तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं मैंने इसको डिवाइड कर दिया है। इसके बाद दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं ये जो दोस्तों इसका भाग डिवाइड हुआ है इसको हम अपने कंपास में भर लेंगे। तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं मैं अपने कंपास में इसकी दूरी भर लिया हूँ। ठीक है दोस्तों, ये 25 एम एम है। इसके बाद दोस्तों आपको ये जो सेंटर लाइन दिख रहा है दोस्तों, इस पर रख कर कंपास का निडल एक चाप लगा देंगे। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं कि आपका ये चाप जो कटेगा तो इसको इस सेंटर लाइन के वाले भाग को काट देगा। इसके बाद दोस्तों आपको इसकी दूरी ले लेनी है। ये जो दोस्तों आपका एक चाप कटा हुआ है नीचे और एक ऊपर कटा हुआ है, इसकी दूरी आपको माप लेनी है। तो फ्रेंड्स आपको आपका जो जो ये दोस्तों है ये 20 एम एम से कम है। ठीक है दोस्तों, तो इसका आधा हो जाएगा, 10 एम एम से कम रहेगा। ठीक है दोस्तों, यानी कि इसका आधा ये हो गया। तो दोस्तों इस पर रख कर हम एक इसकी दूरी से एक चाप लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, इसकी पूरी वृत्त बना देंगे। और दोस्तों जैसा कि हम जब इसका वृत्त बनाएंगे तो आप लोग देख पाएंगे कि ये जो दोस्तों आपका लाइनिंग है, आप लोग दोस्तों जो बेस लाइनिंग खींचे थे पहले, उससे दोस्तों आपका टच रहेगा। देखिए दोस्तों हमारा टच है, देख पा रहे हैं दोस्तों आप लोग। इसके बाद दोस्तों आपको ये पाँच पाँच सेंटीमीटर की दूरी भर लेनी है, यानी पचास एम एम की दूरी भर लेनी है अपने कंपास में। फिर आपको एक चाप इस पर लगा देना लगा देना है और आपको एक चाप फिर इस पर लगा देना है, फिर दो हो गया, फिर तीन हो गया। ठीक है दोस्तों, आप लोग देख पा रहे हैं तीन हो गया हमारा और एक चार हो गया। जैसा कि दोस्तों आप लोग देख पा रहे हैं हमारा चार हो गया। इसके बाद दोस्तों आपको इन सभी जो चाप कटा हुआ है इसको ऐसे ऐसे मिला देना है। ठीक है दोस्तों, तो आपका पेंटागन बनकर तैयार हो जाएगा। आप लोग दोस्तों इसी प्रकार बनाएंगे अपने engineering drawing के एग्जाम में, तो दोस्तों आपको अच्छा खासा नंबर मिल जाएगा, क्योंकि दोस्तों ये बहुत ही आसान सा ट्रिक है। और दोस्तों आप लोग इसी प्रकार अपना हेप्टागन, पेंटागन और हेक्सागन दोस्तों बना सकते हैं। इसी प्रकार दोस्तों आपको इस इस प्रकार बनाएंगे तो आपको बहुत ही आसानी से आपका बन जाएगा। ठीक है दोस्तों, तो फ्रेंड्स आप लोग देखिए हमारा पेंटागन बनकर तैयार हो गया है। अब दोस्तों हम ये सब लाइनिंग मिटा देंगे। ठीक है दोस्तों, ये सब लाइनिंग आप लोग मिटा देंगे तो सिर्फ आपका पेंटागन ही दिखेगा।
तो फ्रेंड्स आप लोग देख पा रहे हैं हमारा पेंटागन बनकर तैयार हो गया है। ठीक है दोस्तों, आप लोग भी इसी प्रकार बनाइएगा और आपको एग्जाम में कोई दिक्कत नहीं होगा। ठीक है दोस्तों, तो फ्रेंड्स मुझे उम्मीद है कि मेरा वीडियो देखकर आप लोग समझ पाए होंगे कि और आप लोग को पेंटागन बनाने आ गया होगा। और दोस्तों जब भी आपके एग्जाम में इस प्रकार का क्वेश्चन आता है तो आप लोग ऐसा ही पेंटागन बनाइएगा और आप लोग को अच्छा खासा नंबर मिल जाएगा। ठीक है दोस्तों, और दोस्तों मुझे उम्मीद है कि मेरा वीडियो आप लोग को अच्छा लगा होगा। तो फ्रेंड्स इसे एक लाइक कर दीजिए और इसे अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए और इसे कमेंट बॉक्स में हमें जरूर बता दें कि मेरा वीडियो आप लोग को कैसा लगा। और दोस्तों नीचे दिए गए लाल बटन को दबाकर हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बगल में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि फ्रेंड्स हमारे अगले वीडियो का सूचना आप तक सबसे पहले और बहुत जल्द पहुंचता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।